स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से किसने सूर्य और चंद्र ग्रहण के कारणों का पता लगाया? A Aryabhata, B Varaha Mihir, C Brahmagupta, D Apastamba. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए आर्यभट्ट। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। आर्यभट्ट ने बेबीलोनियाई विधि से ग्रह स्थिति की गणना की और उन्होंने चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के कारणों का पता लगाया। उन्होंने अनुमान के आधार पर पृथ्वी की परिधि का मान निकाला, जो आज भी शुद्ध माना जाता है। उन्होंने बताया कि सूर्य स्थिर है और पृथ्वी घूमती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में Sahastra Tal Trek स्थित है? A Uttarkashi, B Rudraprayag, C Tehri Garhwal, D Dehradun. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उत्तरकाशी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। उत्तराखंड में सहस्त्रताल के पास कर्नाटक के नौ ट्रैकर्स की मौत हो गई। ये ट्रैकर्स 22 सदस्यीय समूह का हिस्सा थे। यह हादसा सहस्त्रताल से लौटते समय खराब मौसम के कारण हुआ। Sahastra Tal Trek उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में 15,000 फुट ऊंचा मार्ग है। यह ट्रैक दोनों तरफ से घिरा हुआ है। पश्चिम में भागीरथी घाटी और पूर्व में भिलंगना घाटी। छोटी झीलों से घिरा कुश कल्याण पठार झील के उत्तर में स्थित है। स्थानीय लोग झील के चारों ओर अपने भगवान को ले जाने की वार्षिक रस्म निभाते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि यह शुभ होता है। अगला प्रश्न है, ऊपरी यमुना नदी बोर्ड के निर्माण के लिए किस वर्ष समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए थे? ए 1980, बी 1985, सी उन्नीस सौ बानवे, डी उन्नीस सौ चौरानवे। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उन्नीस सौ चौरानवे। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। दिनांक 12 मई उन्नीस सौ चौरानवे को बेसिन राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के मुख्यमंत्रियों द्वारा ओखला बैराज तक यमुना नदी के उपयोज्य सतही प्रवाह के बंटवारे के समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। एमओयू में ऊपरी यमुना नदी बोर्ड नामक एक बोर्ड के निर्माण का प्रावधान है। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास और निवेश निगम यानी RIICO का गठन किस वर्ष किया गया? ए 1980, बी उन्नीस सौ सत्तासी, सी उन्नीस सौ नब्बे, डी उन्नीस सौ चौरानवे। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 1980। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम यानी RIICO यह राजस्थान सरकार की एक प्रमुख एजेंसी है जिसने राजस्थान के औद्योगिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसका गठन वर्ष 1980 में किया गया था। 28 मार्च उन्नीस को कंपनी अधिनियम 1956 के तहत राजस्थान राज्य औद्योगिक और खनिज विकास निगम के रूप में स्थापित एक सरकारी उद्यम को 1 जनवरी 1980 को दो संस्थाओं में विभाजित किया गया था। राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम लिमिटेड, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष आम चुनावों में पहली बार NOTA यानी उपर्युक्त में से कोई नहीं विकल्प पेश किया गया था? ए 2011, बी 2014, सी 2016 या डी 2018। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी 2014। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल के आम चुनावों में इंदौर में देश में सबसे अधिक NOTA यानी इनमें से कोई नहीं वोट दो लाख अठारह हजार छह सौ चौहत्तर दर्ज किए गए। इंदौर लोकसभा सीट पर कुल पड़े वोटों में से सोलह दशमलव दो आठ प्रतिशत वोट NOTA के खाते में गए। राष्ट्रीय स्तर पर कुल पाँच लाख तैंतीस हजार सात सौ पाँच मतदाताओं ने NOTA का विकल्प चुना, जिसमें सबसे अधिक दो लाख अठारह हजार छह सौ चौहत्तर वोट इंदौर सीट पर दर्ज किए गए। NOTA विकल्प पहली बार वर्ष 2014 के आम चुनावों में पेश किया गया था। NOTA का कोई कानूनी प्रभाव नहीं है, क्योंकि अगर किसी सीट पर सबसे ज्यादा वोट NOTA को मिले हों तो दूसरा सबसे सफल उम्मीदवार जीत जाता है। हरियाणा में NOTA को एक वैकल्पिक उम्मीदवार माना गया है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए, यह दवाओं के आयात पर नियामक नियंत्रण, नई दवाओं की मंजूरी और क्लिनिकल परीक्षण प्रदान करता है। दो, यह केंद्रीय लाइसेंस अनुमोदन प्राधिकारी के रूप में कुछ लाइसेंसों का अनुमोदन करता है। सी, यह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। या डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। CDSCO drugs and cosmetic act 1940 के तहत केंद्र सरकार को सौंपे गए कार्यों के निर्वहन के लिए केंद्रीय औषधि प्राधिकरण है। दवाओं के आयात पर नियामक नियंत्रण, नई दवाओं की मंजूरी और क्लिनिकल परीक्षण। केंद्रीय लाइसेंस अनुमोदन प्राधिकारी के रूप में कुछ लाइसेंसों का अनुमोदन। डीसीजीआई भारत में रक्त और रक्त उत्पादों, तरल पदार्थ, वैक्सीन और सीरा जैसी दवाओं की निर्दिष्ट श्रेणियों के लाइसेंस के अनुमोदन हेतु जिम्मेदार है। यह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, Anemia या रक्ताल्पता निम्नलिखित में से किसके कमी के कारण होता है? ए, आयरन की कमी, बी, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी, सी, विटामिन ए की कमी या डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Anemia या रक्ताल्पता एक ऐसी स्थिति है जिसमें शारीरिक जरूरतों को पूरा करने के लिए लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या या उनकी ऑक्सीजन वहन क्षमता अपर्याप्त होती है, जो उम्र, लिंग, ऊंचाई, धूम्रपान और गर्भावस्था की स्थिति में भिन्न हो सकती है। आयरन की कमी Anemia का सबसे आम कारण है। हालांकि अन्य स्थितियां जैसे फोलेट, विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन ए की कमी, पुराना सूजन, परजीवी संक्रमण और आनुवांशिक विकार आदि Anemia का कारण हो सकते हैं। इसकी गंभीरता थकान, कमजोरी, चक्कर आना और उनींदापन जैसी स्थिति उत्पन्न करती है। इसकी वजह से विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं और बच्चों में अधिक कमजोरी देखी जाती है। अगला प्रश्न है, मिताक्षरा कानून के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ए, इसका अनुसरण केवल बंगाल और असम में किया जाता है। बी, पिता के जीवित रहने पर पुत्रों के सहदायिकी अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। सी, पत्नी बंटवारे की मांग नहीं कर सकती है, लेकिन उसे अपने पति और बेटों के बीच किसी भी बंटवारे में हिस्सेदारी का अधिकार है। डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मिताक्षरा शब्द याज्ञवल्क्य स्मृति पर विज्ञानेश्वर द्वारा लिखी गई एक टिप्पणी के नाम से लिया गया है। इसका अनुसरण भारत के सभी भागों में किया जाता है और बनारस, मिथिला, महाराष्ट्र और द्रविड़ स्कूलों में विभाजित है। पुत्र जन्म से ही संयुक्त परिवार की पैतृक संपत्ति में हित प्राप्त कर लेता है। सहदायिक का हिस्सा परिभाषित नहीं है और इसका निपटान नहीं किया जा सकता है। पत्नी बंटवारे की मांग नहीं कर सकती है, लेकिन उसे अपने पति और बेटों के बीच किसी भी बंटवारे में हिस्सेदारी का अधिकार है। सभी सदस्य पिता के जीवन काल के दौरान सहदायिकी अधिकार प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह सुनिश्चित करे कि प्रत्येक राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुसार कार्य करे का प्रावधान वर्णित है? ए अनुच्छेद तीन सौ बावन, बी अनुच्छेद तीन सौ पचपन, सी अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, डी अनुच्छेद तीन सौ साठ। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी अनुच्छेद 355। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अनुच्छेद 355 संविधान में उस प्रावधान को संदर्भित करता है जिसमें कहा गया है कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे। साथ ही इस बात को भी सुनिश्चित करे कि प्रत्येक राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुसार कार्य करे। अनुच्छेद 355 आपातकालीन प्रावधान का हिस्सा है जो संविधान के भाग 18 में शामिल अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद 360 तक में निहित है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न को। पांचवें वित्त आयोग की सिफारिशों पर विशेष श्रेणी का दर्जा यानी एस सी एस किस वर्ष दिया गया था? ए उन्नीस सौ उनहत्तर, बी उन्नीस सौ तिहत्तर, सी उन्नीस सौ अठहत्तर या डी उन्नीस सौ बयासी। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।